Hello friends, welcome to my YouTube channel Pregnancy Tips and Advice, your best friend during pregnancy. अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो हो सकता है कि आपको भी pet ke nichle hisse me dard ho rha हो। ऐसे में ये जानना कि pregnancy में कौन सा दर्द स्वाभाविक है और कौन सा किसी गंभीर परेशानी की ओर संकेत दे रहा है, ये पहचानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस video में हम बताएंगे कि pregnancy me pet ke nichle hisse में होने वाले दर्द के कारण और किन परिस्थितियों को आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। Pregnancy के दौरान हमारा शरीर अपने अंदर बहुत सारे बदलाव करता है ताकि हमारे होने वाले बच्चे के लिए जगह बना सके, और ये बदलाव महिला के पेट में सबसे ज़्यादा होते हैं। ऐसे में आपके pet ke nichle hisse me dard होना काफ़ी आम बात है, लेकिन आपको ये समझना होगा कि कौन सा दर्द नॉर्मल है। तो चलिए समझते हैं कि pregnancy me pet ke nichle hisse में होने वाले दर्द के कारणों के बारे में, ताकि आप अपने doctor से सही सलाह ले सकें और pregnancy के अनुभव को सुखद बना सकें। पहला कारण है गर्भ में बच्चे के वजन बढ़ जाने की वजह से आपके पेल्विस और नसों पर दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से आपको अपने चलने में या काफ़ी देर तक बैठने में pet ke nichle hisse me dard हो सकता है। इसके लिए आप जितना हो सके आराम करें और जब भी बैठें अपनी पीठ के पीछे तकिया लगाकर उसका सहारा लेकर बैठें ताकि इस दर्द से आपको आराम मिल सके और ये दर्द होना काफ़ी स्वाभाविक है। दूसरा कारण है हिप्स में ऐंठन की वजह से। Pregnancy में आपका पेट बढ़ जाने की वजह से वजन आगे की तरफ काफ़ी बढ़ जाता है। ऐसे में आपके हिप्स को ज़्यादा दबाव झेलना पड़ता है, जिसकी वजह से हिप्स में ऐंठन होने लगती है। अगर ये ऐंठन थोड़ी बहुत देर होकर ठीक हो जाए तो, तो ये स्वाभाविक है, लेकिन अगर ये ऐंठन आपको कई दिन तक रहे तो अपने doctor से तुरंत सलाह लें। आप इस दर्द से आराम के लिए पानी को ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। तीसरा कारण है कॉन्स्टिपेशन की वजह से। Pregnancy के दौरान आपके शरीर के फूड को प्रोसेस करने की क्षमता कम हो जाती है। ऐसे में कब्ज और कॉन्स्टिपेशन होना बहुत ही स्वाभाविक बात होती है, जिसकी वजह से पेल्विस पर दबाव पड़ता है और आपको ये दर्द महसूस हो सकता है। इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और खाने में दही का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें। फिर भी आपको इस दर्द से निजात ना मिले तो आप अपने doctor से ज़रूर कंसल्ट करें। चौथा कारण है यूरिनरी इन्फेक्शन की वजह से। Pregnancy के दौरान यूरिन इन्फेक्शन होना कोई बड़ी बात नहीं है, जिसकी वजह से आपको टॉयलेट में ब्लड आना या सूज जाना जैसे लक्षण आपको दिखाई देंगे। इससे बचने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और टॉयलेट को ज़्यादा देर तक होल्ड करने की कोशिश ना करें। अगर यूरिन में ब्लड वगैरह आ रहा है तो doctor से तुरंत संपर्क करें। और पांचवा कारण है अंडाशय में गांठ होने की वजह से।
pregnancy में आपके अंडाशय में गांठ हो सकती है, जिसकी वजह से ये दर्द हो सकता है और अगर ये फूट जाए तो और भी ज़्यादा दर्द हो सकता है। ऐसे में आपको अपने doctor से तुरंत मिलना चाहिए, क्योंकि इसका उपचार सिर्फ doctor के द्वारा ही किया जा सकता है। उम्मीद है आपको मेरी ये video पसंद आई होगी, तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कहीं और भी दर्द हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मिलते हैं अब आपसे अगली video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।